हाँ जी, तो अगर आप लोग doctor B R Ambedkar university Delhi में एडमिशन लेना चाहते हो तो इस वीडियो में हम लोग उसकी एप्लीकेशन फॉर्म एडमिशन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अगर हम लोग सबसे पहले बात करें कि doctor B R Ambedkar university Delhi है, अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो ये दिल्ली में है एंड ये स्टेट गवर्नमेंट university है जो कि दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर आती है। तो अगर हम लोग बात करें तो इसमें बी बी ए वगैरह मिल जाते हैं, B A pol science honours and और भी बहुत अच्छे कोर्सेज आपको यहाँ से मिल जाते हैं। यू जी के भी कोर्सेज मिल जाते हैं, पी जी के भी कोर्सेज मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अगर हम लोग सबसे पहले यूजी कोर्स के बारे में डिस्कस करें तो अगर आपको doctor B R Ambedkar university Delhi में एडमिशन लेना है, देन जो यूजी में एडमिशन हुए थे लास्ट ईयर तो वो cuet के ही बेसिस पे हुई थी। तो इस बार भी जो आप लोग के एडमिशन होंगे वो cuet के ही बेसिस पे होंगे। तो जब आप लोग इनकी वेबसाइट पे आओगे तो इधर आपको शो भी हो जाएगा। तो इसके लिए आपको cuet exam देनी है। एंड अगर हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आप लोग डायरेक्टली उनके वेबसाइट पे जाके, cuet की वेबसाइट पे जाके वहाँ पे doctor B R Ambedkar university में अप्लाई कर सकते हो, उसमें देख सकते हो कि क्या उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ताकि सारा कुछ आपका क्लियर हो जाए। एंड अगर इसके रिगार्डिंग भी कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो एंड मैं नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूंगा कि सारा कुछ आपको डिटेल बता दूं। बाकी अगर आपको फीस वगैरह के भी रिगार्डिंग डाउट है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। अपकमिंग वीडियो में लोग इसके सारे कुछ डिस्कस करेंगे।